e-dairy में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम कपिला गाय के बारे में जानेंगे। कपिला गाय दक्षिण कर्नाटक और कासरगोड की मूल निवासी भारतीय गायों की एक असाधारण नस्ल है। इस नस्ल का नाम महान ऋषि कपिला महर्षि के नाम पर पड़ा, जो हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार उनका पालन पोषण करते थे। कपिला नस्ल के उत्पादों को अनुष्ठानों यानी धार्मिक कार्यों के लिए सभी गाय उत्पादों में सबसे पवित्र माना जाता है। गोल्डन कपिला कपिला नस्ल का एक प्रकार है और पूजा के लिए सबसे अधिक पूजनीय गाय मानी जाती है। इन गायों में चमकदार बनावट, सुनहरी आंखें और नाक की सुनहरी खाल होती है। तिरुपति, तिरुमाला जैसे मंदिर भगवान श्री वेंकटेश्वर के दैनिक अभिषेक के लिए कपिला गाय के दूध का उपयोग करते हैं। कपिला गाय को अपने मूल स्थान पर सदियों से ब्राह्मणों द्वारा पालतू बनाया जाता रहा है। ये गायें कद में छोटी होती हैं, जिनकी औसत ऊंचाई लगभग 80 से 90 सेंटीमीटर होती है। कपिला गाय कम दूध देती है, अधिकतम 1.5 से 2.5 लीटर प्रतिदिन। लेकिन इस नस्ल के दूध को A2 प्रकार के केजिन प्रोटीन होने के लिए जाना जाता है, जो ऑटिज्म और अन्य बीमारियों जैसे टाइप 1 मधुमेह जैसे कई विकास विकारों को रोकने या टालने में सक्षम है। यह दूध कई बीमारियों के खिलाफ उच्च स्तर के उपचार गुण प्रदान करने के लिए भी जाना जाता है। यह नस्ल मवेशियों को प्रभावित करने वाली अधिकांश बीमारियों के लिए अत्यधिक प्रतिरोधी है। इन गायों का एवरेज Milk प्रोडक्शन 450 किलोग्राम है, जिसमें एवरेज Milk फैट 4.5% होती है और यह 3.5 से 5.7% तक वेरी करती है। दूध के अलावा कपिला गाय के सींगों में भी औषधीय गुण होते हैं। कपिला गाय के सींगों में मौजूद गोरचना नामक पदार्थ को प्राचीन साहित्य और पारंपरिक चिकित्सकों के अनुसार दुर्लभ औषधीय गुणों वाला कहा जाता है। हैरानी की बात है कि प्रकृति मां ने कपिला गायों के सींगों को काटना आसान बना दिया, क्योंकि ये गाय अपनी मर्जी से हर साल अपने सींग बहाती है। इसके अलावा गाय का मल और मूत्र भी आयुर्वेदिक उपचार का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इस नस्ल में उच्च स्तर की गर्मी सहनशीलता होती है। इन सभी मूल्यों के बावजूद शहरीकरण, लुप्त होती चारागाह भूमि, ज़्यादा दूध देने वाली गाय की नस्लों की शुरुआत और पशुपालन विभाग के माध्यम से उनके प्रचार, उस दूध के साथ क्रॉस ब्रीडिंग के कारण कपिला नस्ल की आबादी आज गिरावट की ओर है। कपिला गाय के दूध के बेहतर गुणों और इसकी आबादी में गिरावट को देखते हुए गाय की इस कीमती नस्ल को भविष्य के लिए सुरक्षित और प्रचारित करने की तत्काल आवश्यकता है।
ओम प्रकृति धाम ट्रस्ट मंगलुरु, श्री रामचंद्रपुरा मठ शिमोगा, श्री शक्ति दर्शन योगाश्रम किन्नी गोली आदि जैसे कुछ संगठनों द्वारा किए गए प्रयास इस कीमती गाय की नस्ल के संरक्षण और प्रचार के लिए सर्वोत्तम स्तर के सम्मान के पात्र हैं। हमें कपिला गाय के लिए एक समर्पित अनुसंधान केंद्र पर गर्व है, जिसे कपिला मवेशी अनुसंधान केंद्र कहा जाता है, जो कि मीनावाड़ा आनंद गुजरात के पास है। हम आशा करते हैं कि आने वाले वर्षों में भारतीय देसी गायों को उनका सही स्थान मिल पाएगा जिनकी वे हकदार हैं। भारतीय देसी गाय की रक्षा करें और हमें कमेंट करें आपके एरिया की देसी गाय का नाम। धन्यवाद।